तरह दिपावली का सीजन आ रहा है और हम सब दिपावली पर गनेश जी की पुजा करते हैं लेकिन हमने कभी नहीं सोचा कि हम दिपावली पर गनेश जी की पुजा क्यों करते हैं लक्ष्मी मा को ये क्यों पूछते हैं Of course I am going to talk in the later video about मा लक्ष्मी also लेकिन गणेश जी की दिपावली पर ही क्यों आखिर क्या पॉपस है इसका चलिए आपको बताती हूं इस से हम समझेंगे गणेश जी के family tree से गनेश जी और उनके family tree को समझी और फिर मैं आपको इसकी depth में लेके जाओंगी गनेश जी की शादी हुई उनकी दो wives हैं सिद्धी और रिद्धी इन दो wives से उनको दो बेटे हुए शुब और लाब जो आप अपनी books पर भी जब बनाते हैं स्वास्तिक जब नई books बनाते हैं वो गनेश जी के बेटे हैं शुब और लाब अब ये शुब और लाब जो हैं इनकी दो मतलब इन्हों ने भी शादी करी तो इनकी wives के नहीं है तुष्टी और पुष्टी अब इनसे गनेश जी के दो grandsons भी जिनका नाम है आनंद और प्रमोद अब ये family tree की बात मैं तो अगर आपको master बनना है तो गनेश जी उसमें आपके helpful है अब गनेश जी को जब हम पूछते हैं या गनेश जी जो हमारी life से obstacles निकालते हैं गनेश जी की qualities जब हम imbibe करते हैं तो हमारे दो साथी हो जाते हैं रिद्धी और सिद्धी जो गनेश जी की vibes है रिद्धी means success and सि सिद्धी means skillful यानि कि अगर आप अपनी जिंदीगी से obstacles को remove करेंगे आप skillful बनेंगे इसमें तो आप successful अपने आप बनेंगे that means रिद्धी और सिद्धी का रोल तो जब ये तीन चीज मिल जाती हैं तो दो नई भाई product होते हैं that means Shubh and Lab जब आप skillful होंगे और successful होंगे तो आ और partner's life में मिलेंगे जो Shubh and Lab की wives है तुष्टी and पुष्टी तुष्टी means satisfaction जब gains होते हैं तो किती satisfaction होती है and तुष्टी means satisfaction and पुष्टी means healthy one यानि कि जो हमें health देती है अच्छी सिरफ अच्छे सब कुछ अच्छा चले और तब ये ठीक ना चले इसकी भी क्या sense है तो तो इसके दो और चीजें आपकी जिंदगी में end result आते हैं that is आनंद and प्रमोद आनंद means always happy blissful without a reason happy and प्रमोद means सुख हमें सुख भी मिले और हमें खुशी भी मिले आनंद भी मिले तो गणीज जी से हम कैसे नीच आते हैं अगर आप obstacles को remove करते हैं आप अपनी जिंदगी में problems को remove करना सीखते हैं तो आप skillful होते हैं आप successful होते हैं जब आप skillful or successful होते हैं रिद्धी मा और सिद्धी मा आपको मिल जाते हैं तो आपके पास शुब और लाब आते हैं यानि कि आप की जिंदगी में सब अच्छा अच्छा होता हैं और साथ साथ आपको gains भी होते हैं जब अब आप समझे की गणेश जी की पूजा दिपावली पर क्यों की जाती है? I wish you a very very happy and prosperous Diwali. भगवान करें ये साल, आपके लिए बहुत सारी खुश्यां लेकर आएं और हर साल आपकी प्रोग्रेस हो, may you become a better version of yourself.